इस्त दिल्ली मुनिसिपल कॉर्पोरेशन के करमचारियों की पिछले 20-25 दिन से हड़ताल चल रही है ये हड़ताल क्यों चल रही है हमारे उपर आरोप लगाया जा रहा है कि हमने पैसे नहीं दिये इस दिल्ली को लग रहा है ना रोप आज मैं सारे सरकार के कागज लेके आया हूँ आपके सामने दिखाने के लिए ये सरकारी कागज है इसमें पिछले 10 साल का लेखा जो खाया शीला दिक्षी जी के टाइम पे MCD को कितना पैसा मिलता था फिर 2014-15 में LG साब का प्रेजिडेंट रूल था राश्टरपतिशासन उस टाइम तो BJP की सरकार थी BJP के टाइम पे कितना पैसा मिलता था और हम कितना पैसा दे रहे हैं 2013-14 में जब शीला दिक्षी जी के सरकार थी उन्होंने East MCD को 2013-14 में दिया 287 करोड रुपए याद रखना थोड़ा सा कितने दिये? मोटे मोटे तोड़ पे 300 माल लेते हैं 300 करोड रुपए दिये शीला दिक्षी जी ने उसके अगली साल 2014-15 में आ गए राश्टरपतिशासन यानि की BJP की सरकार उन्होंने दिये 396 करोड रुपए मोटा मोटा माल लेते हैं 400 करोड रुपए शीला दिक्षी जी ने दिये 300 करोड BJP ने दिये 400 करोड 2016-17 में हमारी सरकार थी हमने दिये 948 करोड कितने दिये मोटा मोटा साड़े 900 करोड शीला दिक्षी जी ने दिये 300 करोड BJP वालोंने दिये 400 करोड हमने दिये 900 करोड कहते हैं पैसे नहीं दिये ये कहां गया सारा पैसा उनके टाइम में एक बार भी अड़ताल नहीं हुई शीला दिक्षी जी के टाइम पे भी नहीं अड़ताल हुई LG साहब के BJP के शासन में भी अड़ताल नहीं करोड कई साहरे पूरी दंखः दे रहे थे कहरे हैं तब पूरी अब वमनेrators तीन गुना पैसा देदिया शीला जी देती थी 300 करोड हमने दे दिये 4 500 करोड तीन कुणा से भी जाता से गए फेर भी तंप काने दे रहे हैं कहां गया जी सारा पैसा इन तीन साल के अंदर कोई नई भर्तियां तो इनी है कि करमचारियों की संख्या बढ़ गई इन तीन सालों में तंखा भी नहीं बड़ी करमचारियों कि कई सारे खड़े हैं पूछ लो कोई नहीं बड़ी दंखा फिर कहां गया सारा पैसा जंता पू महीने में साथ सो सतर करोड दे दिया भी आधे साल में शीरा दिक्षित जेती थी तीन सो करोड एक साल में हमने दे दिया साथ सो सतर करोड छे महीने में फिर भी गया रहे हैं तांका नहीं में तो हमारी जो जानकारी है सारा पैसा चोरी हो रहा है सारा पैसा ठेकेदारों को दि जा रहा है करम्चारी भी दुखी है बिचारे गरीब सफाई करम्चारी जंता भी दुखी है आज इनको आम अगर 9000 करोड भी देदे ना इसका तसकुना तब भी तन खानी देंगे यह सारा पैसा खा जाएंगे एक बात तो यह बिल्कुर कहना गलत है कि पैसा नहीं दे रहे जितना पैसा बीजेपी देती थी, उससे धाई गुना जादा पैसा दिया, जितना पैसा शीरा दिक्षी जेती थी, उससे तीन गुना जादा पैसा दिया. दूसरी बात, पूरे देश में हर मुनिसिपैलिटी को लुधियाना हो, चाए अमरित सर हो, चाए रोतक हो, चाए बंबई हो, चाए मदरास हो, चाए कलकत्ता हो, हर मुनिसिपैलिटी को केंद्र सरकार 488 रुपए पर पर सिटिजन के साब से, जितनी पॉपुलेशन होती है न उस हेरिया में, उस मुनिसिपैलिटी की, 488 रुपए पर सिटिजन के हिसाब से, केंद्र सरकार सीधे नगर निगम को ग्रांट देती है, केवल दिल्ली को नहीं देती है, पूरे देश में हर मुनिसिपैलिटी को, चाहे वो इस्ट में हो, चाहे गुजरात में हो, चाहे रुनाचल पर देश में हो, चाहे तमिन नडू में हो, चाहे जम्मो कश्मीर में हो, एक जाए हिमाजरFF प्रदेश में चाहे हिमाज़ः प्रदेश में चाहे पंजाब में हो जोए हिमाजर पर्देश में हो। हर मुनििसिपैलिटि के उस ए AG में जितनी जन संख्या रहती है। उस जनसंख्या के हिसाब से पर परसन पर इयर 488 रुपए की ग्रांट देती है, एड देती है हर साल, दिल्ली को एक भी पैसा नहीं देती है, और केंदर सरकार सीधे नगर निकम को देती है, केंदर में बीजेपी, नगर निकम में बीजेपी, बीजेप नगर निकम वाले कें केंदर से पैसे नहीं मांगते हैं हमारे पैसे दों केंदर सरकार केंदर करोड रूपया नगर निढम को मिलना सरकार नगर निकम को पैसे दे हमारा क्या लेना देना थे फिर भी हम गए है क्योंकि दिल्ली की जनता हमें प्यारी है इसमें दुखी दिल्ली की जनता हो रही है इसमें दुखी सफाई करमचारी हो रहे है हम लोगों ने दिल्ली सरकार ने सुप्रीम कोट में केस करा है यह पा जनता पीचारी गवर्नेंस नहीं समझती जनता को कहते है केजरीवाल की सरकारे केजरीवाल पैसे नहीं दे रहा है अब उनको बता देना कि जितना पैसा शीला दिक्षजी देती जी उससे तीन गुना जादा पैसा दे दिया केंदर सरकार को पाँच हजार करोड रुपया देना है अगर पाँच हजार करोड रुपया दे दे सारे सफाई करमचारियों के एरियर भी मिल जाएंगे उनकी नौक्रियां भी पक्की हो जाएंगी और बंबं हो जाएगी सारे नगर लिगम दूसरी बात अब दिल्दी को सजाने संभारने की बार